नमस्कार, मैं हूं अमित और दोस्तों आज के इस वीडियो हम बात करने वाले हैं टॉप सेवन बेस्ट smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं बारह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में इस महीने। कुछ नए फ़ोन भी ऐड हुए हैं दोस्तों इस महीने और कुछ की प्राइसिंग काफ़ी अच्छी हो गई है। पहले जो फ़ोन आपको करीब चौदह से पंद्रह हज़ार रुपये की प्राइस में मिलते थे, उनमें से कुछ फ़ोन आपको लगभग बारह हज़ार रुपये की प्राइस में अब मिल रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आपका बजट है लगभग दस हज़ार से लेकर बारह तेरह हज़ार रुपये तक का, तो आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाला है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं कि जिन भी smartphone की हम बात कर रहे हैं आज के इस वीडियो में, ये सभी smartphone हमने यूज़ किए हुए हैं, इन्हें अच्छे से टेस्ट किया हुआ है, इनकी वीडियोज़ भी आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएंगी। और अब जो हम रैंकिंग करने वाले हैं नंबर सेवन टू नंबर वन, ये स्पेसिफिकेशन ज़्यादा बेस होने वाली है दोस्तों हमारे एक्सपीरियंस पे कि इसके साथ हमारा कैसा एक्सपीरियंस रहा है, इसका प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस कैसा था, ये सारी चीज़ें चेक करने के बाद हम यहाँ पे कर रहे हैं रैंकिंग। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगा। और हाँ, जिन भी smartphone की हम बात कर रहे हैं इन सभी के लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में देखने को मिल जाएंगे, ताकि आप उनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकें। तो चलिए दोस्तों अब स्टार्ट करते हैं नंबर सेवन के साथ। और दोस्तों नंबर सेवन पे आता है इन्फिनिक्स की तरफ से लेटेस्ट लॉन्च Infinix Note 12, जिसका करंट प्राइसिंग है दोस्तों ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। अब दोस्तों इसे आप कह सकते हैं कि एक अपग्रेड वर्जन है Note 11 का, जिसको कि हमने काफ़ी बार रिकमेंड किया है। लगभग वैसे तो सेम फीचर ही आपको देखने को मिल रहे हैं, हालांकि डिज़ाइन में थोड़े बहुत चेंजेस यहाँ पे किए गए हैं। अब दोस्तों यह फ़ोन इस पोजीशन पे क्यों आता है, सबसे पहले तो दोस्तों इस फ़ोन में देखने को मिलता है सुपर एमोलेड पैनल, और ये भी आपको मिलता है सिक्स पॉइंट सेवन इंचेस का, मतलब एक बड़ा सा डिस्प्ले आपको देखने को मिल रहा है सुपर एमोलेड पैनल के साथ में। तो डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पर अच्छा देखने को मिलने वाला है। हालांकि यहाँ पर हायर स्क्रीन रिफ्रेश का यूज़ नहीं किया गया है। बात करते हैं फ़ोन के डिज़ाइन की दोस्तों, तो ये भी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है और यहाँ पर आपको कुछ इंप्रूवमेंट भी देखने को मिलेगा, मतलब थोड़ा सा और अच्छा डिज़ाइन आपको Note 11 के कंपैरिजन में देखने को मिल रहा है। अगर हम बात कर रहे हैं कैमरा की, तो ट्रिपल ईयर कैमरा सेटअप है, जहाँ पर प्राइमरी सेंसर दिया गया है फिफ्टी मेगापिक्सल का। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पर परफॉर्मेंस की, तो वो भी आपको अच्छा खासा देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर दिया गया है मीडियाटेक का हीलियो जी एटी एट चिपसेट, जो कि हम जानते हैं कि काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देता है। हमने काफ़ी बार ऑलरेडी टेस्ट किया है इस चिपसेट को। हालांकि आप बहुत हैवी गेमिंग नहीं कर पाएंगे इस चिपसेट के साथ में, लेकिन हाँ जो जनरल टास्क होते हैं या फिर अगर आप थोड़ी बहुत गेमिंग करना चाहते हैं तो वो आप इसमें कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है दोस्तों, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इन्फिनिक्स के Note 11 को दोस्तों मैंने काफ़ी समय यूज़ किया था और वहाँ पे मैंने फील किया कि इन्फिनिक्स के फ़ोन में दो ही मेजर इश्यूज होते हैं जिससे कि लोग बचते हैं इन्फिनिक्स के फ़ोन लेने से। सबसे पहला तो रेगुलर अपडेट्स नहीं होते हैं दोस्तों वहाँ पर, और दूसरा यूआई। यूआई में बहुत सारे आपको ब्लोटवेयर्स देखने को मिलते हैं और बहुत ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली भी नहीं है। तो ये जो दो चीज़ें हैं अगर ये सुधर जाती हैं तो डेफिनेटली यह फ़ोन दोस्तों नंबर दो तीन की पोजीशन पे भी आ सकता है। वैसे प्राइस के हिसाब से दोस्तों यह फ़ोन भी ठीक है और हमारी लिस्ट में आता है दोस्तों ये नंबर सेवन की पोजीशन पर। नंबर सिक्स की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है रियलमी की तरफ से। दोस्तों यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Realme Narzo 50 की।
अगर आपको गेमिंग फ़ोन चाहिए, अगर आपको परफॉर्मेंस वाला फ़ोन चाहिए लगभग दस ग्यारह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, तो डेफिनेटली दोस्तों आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, क्योंकि ये आपको मिलता है मीडियाटेक के Helio G ninety six chipset के साथ में, जो कि हम जानते हैं कि काफ़ी पावरफुल चिपसेट है। यही चिपसेट हमें लगभग सोलह सत्रह हज़ार रुपये के फ़ोन में भी देखने को मिलता है। अब दोस्तों प्राइस की बात कर लेते हैं, तो इसका वैसे तो प्राइस है बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको पंद्रह सौ रुपये का ऑफ मिलेगा कूपन के थ्रू, तो लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये। और अगर आपके पास आई सी आई सी आई बैंक का कार्ड है दोस्तों, क्रेडिट कार्ड है, तो आप इसे पंद्रह सौ रुपये का और डिस्काउंट ले सकते हैं। इसका मतलब आप Realme Narzo 50 को ले सकते हैं सिर्फ दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में। और इस प्राइसिंग के हिसाब से नो डाउट बहुत ही अच्छी डील है दोस्तों। अगर आप परफॉर्मेंस के लिए कोई फ़ोन लेना चाहते हैं तो सबसे पहले मैं आपको यही फ़ोन रिकमेंड करने वाला हूँ। इसके अलावा भी दोस्तों जो बाकी सारी चीज़ें हैं वो भी आपको काफ़ी अच्छी खासी देखने को मिलने वाली हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको वन ट्वेंटी एट्स का स्क्रीन रिफ्रेश देखने को मिल जाता है, आई पी एस पैनल के साथ में फुल एच डी प्लस का रेजोल्यूशन यहाँ पे दिए गए हैं। अगर हम बात कर रहे हैं बैटरी की, तो पाँच हज़ार एम एच का बैटरी है जो कि सपोर्ट करता है तैंतीस वाट का डार्ट चार्जिंग। कैमरा भी आपको यहाँ पर अच्छा देखने को मिलेगा, फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है, टू प्लस टू मेगापिक्सल के आपको माइक्रो और डेप्थ सेंसर देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों यहाँ पे स्पीकर्स की, तो वो भी ठीक ठाक थे। दोस्तों इस फ़ोन को भी मैंने काफ़ी अच्छे समय तक यूज़ किया। लगभग तेरह हज़ार की प्राइस में आपको थोड़ा सा ये ओवर प्राइस लग सकता है, लेकिन ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में ये अच्छा डिवाइस है। और अगर आपके पास आई सी आई सी आई बैंक का कार्ड है तो दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में ये नो डाउट बहुत ही अच्छी डील है, आप इसे गैप कर सकते हैं। और दोस्तों इसीलिए आता है हमारे लिस्ट में नंबर सिक्स की पोजीशन पर। नंबर फाइव की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर आता है हमारा इंडियन ब्रांड। दोस्तों यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ माइक्रोमैक्स के इन नोट टू की। माइक्रोमैक्स का दोस्तों एक ही ये फ़ोन है जो कि मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आता है। इन सीरीज़ की मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ, क्योंकि इन नोट वन और इन वन में दोस्तों ऐसी काफ़ी सारी कमियाँ थी, या फिर आप कह सकते हैं क्वालिटी को लेकर इश्यूज़ थे या फिर डिज़ाइन को लेकर इश्यूज़ थे, वो सारी चीज़ें मुझे इन नोट टू में देखने को नहीं मिली हैं। प्राइस की बात करते हैं तो इसका करंट प्राइसिंग दिखा रहा है मुझे तेरह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन काफ़ी सारी सेल्स में दोस्तों हमें ये बारह हज़ार से नीचे की प्राइस में मिल जाता है। इनफैक्ट वैसे इसका जब प्राइस लॉन्च हुआ था तो वो लगभग बारह हज़ार रुपये ही था, तो आप चेक कर लीजिएगा, अगर आप किसी सेल का इंतजार करना चाहते हैं तो ये आपको बारह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में मिल जाएगा। डेफिनेटली दोस्तों ये काफ़ी अच्छा डिवाइस है, क्योंकि सबसे पहले तो फ़ोन का डिज़ाइन आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है। अगर आप इस फ़ोन को रियल में देखते हैं तो सच में आपको ऐसा लगेगा कि आपने लगभग बीस हज़ार रुपये का फ़ोन हाथ में लिया हुआ है। रियर साइड से आपको मिलता है ग्लास फिनिश के साथ में, हालांकि ग्लास बिल्ड नहीं है, प्लास्टिक बिल्ड है, लेकिन इसका फिनिशिंग काफ़ी प्रीमियम दिया गया है। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों फ्रंट साइड की, तो यहाँ पर भी आपको देखने को मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल और इसका डिस्प्ले क्वालिटी सच में काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिलने वाला है। अगर हम बात कर रहे हैं परफॉर्मेंस की, तो मीडियाटेक का Helio G ninety five chipset आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि हम जानते हैं कि काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है और ये हम ऑलरेडी काफ़ी सारे फ़ोन में दोस्तों टेस्ट भी कर चुके हैं। इसके अलावा दोस्तों पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है जो कि सपोर्ट करता है थर्टी वाट का फास्ट चार्जिंग। और यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ कैमरा की, तो वहाँ पर आपको थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। जी हाँ, कैमरा बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं करता है इसका, तो ठीक ठाक सा कैमरा आपको मिलेगा, 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है। लेकिन हाँ, जो बाकी सारी चीज़ें हैं दोस्तों, चाहे फिर मैं डिज़ाइन की बात कर रहा था, चाहे मैं परफॉर्मेंस की बात कर रहा था, चाहे मैं बात कर रहा था डिस्प्ले की, ये सच में काफ़ी अच्छी हैं। और हाँ, ये आपको स्टॉक यूआई के साथ में देखने को मिलता है, तो कोई भी ब्लोटवेयर नहीं होते हैं, कोई भी एड्स नहीं होते हैं। ये भी एक प्लस पॉइंट बन जाता है माइक्रोमैक्स के इन नोट 2 के लिए। तो दोस्तों इसीलिए ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर 5 की पोजीशन पर। नंबर 4 की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है मोटोरोला की तरफ से। दोस्तों यहाँ मैं बात कर रहा हूँ Moto G31 की। करंट प्राइसिंग है दोस्तों दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये और इस प्राइस में आपको मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल मोटोरोला की तरफ से। और इस फ़ोन का डिस्प्ले क्वालिटी दोस्तों सच में काफ़ी अमेजिंग है, काफ़ी अच्छा डिस्प्ले क्वालिटी हमें यहाँ पे देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले में कलर्स आप देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी वाइब्रेंट है और जो ब्राइटनेस लेवल है वो भी इस फ़ोन के साथ में हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे डिज़ाइन की, तो ठीक ठाक डिज़ाइन है, कोई बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिज़ाइन नहीं है। लेकिन हाँ दोस्तों, ये काफ़ी कॉम्पैक्ट फ़ोन है, तो इसका जो हैंड्स ऑन ग्रिप है ये हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिल जाता है। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो मीडियाटेक का हीलियो जी एटी फाइव चिपसेट आपको देखने को मिलेगा, अच्छा खासा परफॉर्मेंस आपको दे देगा। यहाँ पर आप बहुत हैवी गेमिंग की तो नहीं, लेकिन हाँ ठीक ठाक सी गेमिंग कर पाएंगे। इसके अलावा अगर मैं बात कर रहा हूँ कैमरा की, तो ये भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म करता है दोस्तों। 50 मेगापिक्सल प्राइमरी सेंसर के साथ में आपको यहाँ पर अल्ट्रा वाइड सेंसर भी देखने को मिल जाता है, जिसका प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस दोस्तों आप यहाँ पे देख ही सकते हैं। इसके अलावा पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है जो कि सपोर्ट करता है 20 वाट का फास्ट चार्जिंग। प्राइसिंग दोस्तों काफ़ी अच्छा है, दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तो बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का था, लेकिन लगभग ग्यारह हज़ार रुपये के प्राइस के हिसाब से डेफिनेटली यह फ़ोन दोस्तों एक कमाल की डील बन सकता है। अगर आपको स्टॉक यूआई के साथ में सुपर एमोलेड पैनल चाहिए लगभग दस हज़ार रुपये की प्राइसिंग में, तो मुझे लगता है दोस्तों यह फ़ोन सिर्फ आपके लिए ही बना है। तो ये फ़ोन आता है दोस्तों हमारे लिस्ट में नंबर 4 की पोजीशन पर। नंबर 3 की बात करते हैं दोस्तों, तो ये आता है सैमसंग की तरफ से। ये फ़ोन थोड़ा सा पुराना ज़रूर हो चुका है, लेकिन जिस प्राइस में ये अब अवेलेबल है दोस्तों, इस प्राइस के हिसाब से मुझे लगता है कि डेफिनेटली काफ़ी अच्छी डील के साथ में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ पे दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ सैमसंग गैलेक्सी M32 की। जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ था तो लगभग सोलह हज़ार रुपये का था, लेकिन अब आपको ये मिलता है सिर्फ बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में। और यहाँ पे भी दोस्तों आप डिस्काउंट ले सकते हैं बैंक ऑफर के थ्रू, तो लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस में दोस्तों आपको ये फ़ोन मिलने वाला है। और इस पे बैंक ऑफर किसी न किसी कार्ड से चलता ही रहता है। तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये की प्राइस के हिसाब से दोस्तों डेफिनेटली ये बहुत अच्छा डिवाइस है दोस्तों, क्योंकि सबसे पहले तो ये आता है सुपर एमोलेड पैनल के साथ में। और सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल दोस्तों हम जानते हैं कि नो डाउट बहुत ही अच्छा परफॉर्म करता है। यहाँ पे डिस्प्ले में आप कलर्स देख सकते हैं, काफ़ी वाइब्रेंट कलर्स आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा यह फ़ोन आपको 90 हर्ट्ज़ के स्क्रीन रिफ्रेश रेट के साथ में भी देखने को मिलता है। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों यहाँ पे डिज़ाइन की, तो वो भी नो डाउट आपको अच्छा देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं बैटरी की, तो छः हज़ार एम एच का बैटरी यहाँ पे दिया गया है। और हाँ दोस्तों, सबसे बड़ा की हाईलाइट फीचर इस डिवाइस का, इस फ़ोन का कैमरा 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर हमें देखने को मिलता है और इसका परफॉर्मेंस सच में काफ़ी अच्छा था। हमने काफ़ी सारे इमेजेस लिए हैं दोस्तों इस फ़ोन के कैमरे से, और मुझे तो इस फ़ोन का कैमरा दोस्तों under 15000 रुपीज़ में बेस्ट कैमरा फ़ोन लगता है। तो हाँ, इस फ़ोन का कैमरा भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिलने वाला है।
अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो वहाँ पे आपको थोड़ा सा फिर भी कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, क्योंकि ये आता है मीडियाटेक के हेलियो जी एटी चिपसेट के साथ में, जो कि हम जानते हैं कि बहुत पावरफुल चिपसेट तो नहीं है, लेकिन हाँ आपके जो जनरल टास्क होते हैं वो ईजिली हो पाएंगे। आप थोड़ी बहुत गेमिंग पे यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको सैमसंग का one U I three point one version देखने को मिल जाता है, और सैमसंग के वन you आई काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज़ होते हैं, हम ये जानते हैं। तो परफॉर्मेंस में भी ऐसे इश्यूज़ नहीं हैं, लेकिन हाँ, अगर आप हैवी गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं तो वो इस फ़ोन में नहीं हो पाएगी। लेकिन इसके अलावा दोस्तों फिर चाहे हम बात कर लेते हैं बैटरी की, डिस्प्ले की, या फिर अगर हम बात कर रहे हैं कैमरा की, डिज़ाइन की, तो ये सच में काफ़ी अच्छी हैं। और प्राइस के हिसाब से लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये के हिसाब से डेफिनेटली दोस्तों यह फ़ोन आता है हमारे लिस्ट में नंबर तीन की पोजीशन पर। नंबर टू की बात करते हैं दोस्तों, तो ये फ़ोन थोड़ा सा पुराना ज़रूर हो चुका है, लेकिन जिस प्राइसिंग पे ये अवेलेबल है डेफिनेटली दोस्तों मैं इसको रिकमेंड कर सकता हूँ आपको। दोस्तों यहाँ पे बात कर रहा हूँ Redmi Note 10s की। बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे दोस्तों अब इसका प्राइस हो गया है। पहले जब ये लॉन्च हुआ था तो करीब सोलह हज़ार रुपये का था, और बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में भी दोस्तों आपको मिलता है छः जी बी रैम के साथ में चौंसठ जी बी स्टोरेज। और इस प्राइस के हिसाब से दोस्तों सच में ये काफ़ी अच्छी डील है, क्योंकि दोस्तों सबसे पहले तो ये आता है सुपर एमोलेड पैनल के साथ में, और डिस्प्ले क्वालिटी आपको यहाँ पे भी अच्छा देखने को मिलेगा। अगर हम बात कर रहे हैं यहाँ पे परफॉर्मेंस की, तो वो भी अच्छा है। मीडियाटेक का हीलियो जी नाइन्टी फाइव चिपसेट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मैंने इसे काफ़ी अच्छे से टेस्ट किया है दोस्तों, काफ़ी समय तक यूज़ किया था और मुझे परफॉर्मेंस में कोई भी इश्यूज देखने को नहीं मिले। अगर हम बात कर रहे हैं दोस्तों डिज़ाइन की, तो वो भी आप इस फ़ोन का अच्छा कह सकते हैं। कैमरा दोस्तों इस फ़ोन का काफ़ी अच्छा है, 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर आपको देखने को मिलता है, जहां पे अल्ट्रा वाइड सेंसर भी दिया गया है। अभी ऐसे काफ़ी सारे डिवाइसेस हैं जहां पर आपको अल्ट्रा वाइड सेंसर देखने को नहीं मिलता है, लगभग पंद्रह हज़ार रुपये के नीचे के फ़ोन में, लेकिन वो इस फ़ोन में अवेलेबल है। बाकी इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, यहाँ पर हमें तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है। इस फ़ोन में ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स भी आपको देखने को मिल जाएंगे। इस फ़ोन में आपको I R blaster भी देखने को मिल जाएगा। तो इसीलिए दोस्तों ये आता है हमारे लिस्ट में नंबर दो की पोजीशन पर। और फाइनल दोस्तों अगर हम बात करते हैं नंबर वन की, तो इस बार भी दोस्तों हमारे लिस्ट में आता है नंबर वन की पोजीशन पे Redmi Note 11। लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये का प्राइस होता है दोस्तों, लेकिन हाँ आपको बैंक ऑफर लगा के ये फ़ोन लगभग बारह हज़ार रुपये की प्राइस में मिल जाएगा। और प्राइस के हिसाब से दोस्तों ये भी एक काफ़ी अच्छा डिवाइस है। वैसे इस फ़ोन में भी लगभग वही फीचर दिए गए हैं जो कि Note 10s में हैं, लेकिन क्योंकि एक नया डिवाइस है तो यहाँ पर कुछ और इंप्रूवमेंट भी आपको देखने को मिलने वाले हैं। जैसे कि सबसे पहले तो आप डिज़ाइन देख सकते हैं। जी हाँ, एक लाइट वेट डिज़ाइन आपको देखने को मिलेगा, काफ़ी स्लिम फ़ोन है और एक बहुत ही डिसेंट डिज़ाइन के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। डिस्प्ले की बात करते हैं तो ये भी सुपर एमोलेड पैनल के साथ में देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी दिया गया है। तो ये और अच्छा हो गया दोस्तों, डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है और यहाँ पर मैं नाइन्टी हर्ट्ज़ का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों कैमरा की, तो 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है दोस्तों, और इसका कैमरा क्वालिटी दोस्तों और बेहतर था। हमने Note 10 से इसको कंपेयर किया था, Note 10s में भी वही कैमरा आपको देखने को मिलता था, और यहाँ पर आप कुछ कंपैरिजन इमेजेस देख सकते हैं। अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करता हूँ तो फिर भी आपको थोड़ा सा डाउनग्रेड देखने को मिलेगा, क्योंकि ये आता है स्नैपड्रैगन 680 चिपसेट के साथ में।
तो परफॉर्मेंस से आप थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ अगर कर सकते हैं तो ये ठीक है, लेकिन अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छा चाहिए तो फिर आपको Redmi Note 10s की तरफ जाना चाहिए। मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा। सिर्फ यहाँ पे परफॉर्मेंस को थोड़ा सा डाउनग्रेड किया गया है, लेकिन इसके अलावा जो बाकी सारी चीज़ें थी या तो वो मैच करती हैं Note 10s से या फिर आपको कुछ इंप्रूवमेंट के साथ में देखने को मिलेंगी। यहाँ पर भी पाँच हज़ार एम एच का बैटरी दिया गया है, तैंतीस वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट है, ड्यूल स्टूडियो स्पीकर्स आपको यहाँ पे भी देखने को मिल जाएंगे और I R blaster भी यहाँ पे दिया गया है। तो कुल मिलाकर दोस्तों अच्छा डिवाइस है, लगभग तेरह हज़ार रुपये की प्राइसिंग में या सेल्स में आपको ये लगभग बारह हज़ार रुपये से नीचे की प्राइस में मिल जाता है, तो आप इस डिवाइस को चेकआउट कर सकते हैं। हमारी लिस्ट में ये आता है नंबर वन की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे टॉप सेवन बेस्ट स्मार्टफोन जो कि आप लगभग बारह हज़ार रुपये की प्राइस में खरीद सकते हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है दोस्तों कि आपको हमारी रैंकिंग पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो भी कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, अगर नहीं आई तो भी आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में ही बता सकते हैं। तो बस दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।